में जुड़ चुके हैं विरेंजी स्वागत आपका दलित बोट बैंक के लिए जो मायवती से बिखरा है तेरा चौदा परसेंट 21 परसेंट में से उसके लेकर बड़ी हिस्सेदारी तय हो गई अभी तक बीजेपी उनका लाइन शेयर इंजुआय कर रही थी अब उसको चुन लदाय की जो चाहे खरीद ले लूट ले और ले जाके डलवा ले दलित उत्तर प्रदेश में अपना सबसे बड़ा नेता वो मायवती को मानता है और मायवती ने एक छत राज किया दलित वोटो पर बहुत लंबे समय तक आज इस देश में दलित समाज अगर मायवती के ना लेकिन ये धाड़ा क्यों बन रही है कि मायवती के साथ दलित वोट कम हो गया या दलित वोट छिटक रहा या चला गया वोट परसेंटेज और सीटों में गिरावट तो आई और सायद इसी का फाइदा लेने के लिए देखिए थोड़ा भाजपा में अभी संग के प्रमु वाइकों को और सांसदों को उतारा गया इस लिहाद से कि उनको भाजपा से जोड़ा जाए दलितों को और संग के निर्देश पर यह अभियान चल रहा है लेकिन लोग यह जानते हैं कि मास्टर प्लान चाहिए जतना बने दलितों के लिए दलित बहुत बाहर सुतंतता से वोट करता है और घोसी का जो चुनाव परड़ाम आया उत्तर परदेश में उसने इस बात को दिखाया कि दलितों के लिए ज़रूरी नहीं कि अगर मायवती की पा 57 परसेंट से ज़्यादा वोट समाजवादी पार्टी के सुधाकर सिंग को मिला तो यह एक बात तो यह देखिए संकेत है कि दलित थोड़ा डगमा वो यह देखता है कि कि किसको जिताया जाए जहां पर मायवती का पार्टी नहीं होती है लेकिन आजकल नया सिस्टम आया भाई कि घर पे खाना खाओ समझाओ वोट पानी लेओ और आगे बढ़ो लेकिन ये जो घाना पीना करकें चलना है जो नेता दलित बस्तियों में जा जाकर देलतों किया खाना खाते हैं उनको चाहिए कि कभी-कभी देलतों को बुलाके अपने घर भी खाना खिलाओं है खाली उन्हीं किया न जा जाके खाएं तो थोड़ा बराबरी का भाई-चारे का मामला भी अउर अच्छा हो जाए ब्रजेजी भाजपा इस देश में उन वोटों की भरपाई उत्तर-प्रदेश के दलित वोटों से करना चाहती है जो देश के विवि बीजेपी और हसरत भरी निगाह से देख रही है लेकिन वोट सबको चाहिए बराबरी का दरजा कोई नहीं देगा बीजेपी का परहेंड इसलिए हो जाता है कि उनके पास दलितों के लिए सरकारी तमाम योजनाएं हैं सिलेंडर हैं पैसा है सुईधा है दलित नेताओं की फाउज है बीजेपी थोड़ा इस मामले में आगे हो जाती है लेकिन जो जाती बेवस्ता है इस देश में प्रकृत की तुए सचाई है कि कोई चाह कर किसी जात में पैदा नहीं हो सकता चाहिए वो कितना ही ताकतवर क्यों ना हो ना उसके अधिकार में हैं लेकिन ये बाते कहीं जाती है चुनाओं में अगर उस पर अमल बढ़ाया जाए तो फाइदा हो भी हम जिस बेवस्ता में हैं वहाँ पर जब हमारे उपर मुसीबत आती है तो हम जाती देखकर मदद तो मांगते नहीं लेकिन कुछ लोग चाहते हैं कुछ लोगों का कहना है कि जाती बेवस्ता खत्म होनी चाहिए खास्ता और से हिंदू समाज में सामाजिक सुधार के लिए इसकी बड़ी जरूरत है आज और हिंदू समाज का पुनर निर्मार तब तक नहीं होगा जब तक जाती बेवस्ता खत्म नहीं होती है राजनेतिक सुधार से बहुत ज्यादा फरक नहीं पड़ता है हिंदू समाज जाती बेवस्था से ग्रसित है जो दलितों पर अत्याचार की तमाम सारी वैद अवैद कहानियां भरी पड़ी हैं जो दिखाई पड़ती हैं ये जाती बेवस्था हमारे समाज की एक्ता बंदुत और भाईचारा को रोकती है तो ये जो इस्तितियां है बिर्जेट जी वो मैंने बताई लेकिन कहते हैं कि कलवा है मगर सच है हम एक ऐसे समाज में रहते हैं जहां सुन्दर्ता को रंग रूप से देखा जाता है सिच्छा को मार्क से देखा जाता है और सम्मान पाईसे को देखकर देखा जाता है जाती बेष्था तो वहां गायब हो जाती है तो वहां पराया नहीं रह जाता है लेकिन भगवान ने सभी इंसानों को एक समान मनाया है जो लोग इंसानों में भेद्भाव करते हैं वे परमात्मा की बनाई हुई हर कृती का अनाधर करते हैं और उनको इसका हक नहीं है लेकिन ठीक है अब इस ब्योस्था में सब को चलना है लोग चल रहे हैं वोट सियासत में हर पांच साल पर चुना होता है कौन किसका वोट लेगा यह तो वक्त तै करेगा लेकिन यह सुनिएगा कि असफलता एक चुनवती है स्विकार करो क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो और जब तक नसफल हो नींद चैन को त्यागो तुम और संगर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम और कुछ किये बिना अबने वाद ग्राउंड जीरो से अपने इंपूर्ट फीडबैक और एक बहतरी इंशेर सुनाएगा